नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सा स्वेटर का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी हुई घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, आप अपने सिलाई पर अपने स्वेटर के अनुसार फंदे डाल लीजिए। जितने फंदे की आपको आवश्यकता है फंदा डाल लीजिए। फंदा आप छः और छः के मल्टीप्लस पे डालिए। देखिए ऐसे तीन तीन छः के मल्टीप्लस पे डालते जाइए और चार फंदा इस पे एक्स्ट्रा डाल दीजिए। जब आपका फंदा पूरा हो जाए तो चार फंदा उसमें एक्स्ट्रा डाल दीजिए, तब ये पूरा फूल बनेगा। फंदा डालने के बाद आप इस पे बॉर्डर बना लीजिए। जैसा बॉर्डर आपको बनाना हो बॉर्डर बना लीजिए, जितना बड़ा भी बॉर्डर बनाना हो बॉर्डर बना लीजिए। उसके बाद ये डिज़ाइन आप शुरू कीजिए। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस तरह से सिलाई को डालेंगे और चार फंदा उल्टा बनाएंगे। देखिए ऐसे एक, दो, तीन, चार, चार फंदा उल्टा, फिर धागा को पीछे करेंगे और दो फंदा सीधा बनाएंगे, दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे करेंगे और चार फंदा उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा आगे, चार फंदा उल्टा। इस तरह से आपके सिलाई पर जितने भी फंदे होंगे सबको इसी तरह बनाना है। चार फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा, फिर धागा पीछे, देखिए दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे और चार फंदा उल्टा। देखिए एक, दो, तीन, चार, ये लास्ट में चार फंदा उल्टा हो गया। तो यहाँ पर देखिए हम पूरी सिलाई बना लिए हैं, पूरी सिलाई बना लिए। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए जो फंदा हम उधर से उल्टा बुने हैं यहाँ पर सीधा दिखेगा, तो इसको सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार, चार फंदा सीधा दिख रहा है, चार फंदा सीधा बना लेंगे, धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर देखिए धागा पीछे और चार फंदा सीधा, चार फंदा सीधा बना लिए, फिर धागा आगे और दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, चार फंदा सीधा। इस तरह से हम पूरी सिलाई में जो फंदा सीधा है उसको सीधा और जो फंदा उल्टा है उसको हम उल्टा बना लेंगे। तो यहाँ देखिए हम दो फंदा उल्टा बना लिए, फिर धागा पीछे, ये चार फंदा लास्ट का सीधा बनेगा तो इसको हम सीधा से बुन दिए। तो देखिए यहाँ पर हमारा दूसरी सिलाई कंप्लीट हो गया है। अब हम इसी तरह से दो सिलाई और बनाएंगे, एक सिलाई उल्टा के तरफ से और एक सिलाई सीधा के तरफ से। तो दो सिलाई और बना लेते हैं। तो हम आगे बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम चार सिलाई टोटल बना लिए हैं, दो सिलाई उल्टा, दो सिलाई उल्टा के तरफ से, दो सिलाई सीधा के तरफ से, यानी कि चार सिलाई हम टोटल बना लिए हैं। अब चार सिलाई बनाने के बाद जो हम पांचवा सिलाई बनाएंगे सीधा के तरफ से, देखिए पहला फंदा को उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदा उल्टा बना लेंगे, यानी कि तीन फंदा हो गया टोटल उल्टा। अब यहाँ पर सीधा जो है इसको हम धागा को पीछे करेंगे और यहाँ पर देखिए एक उल्टा का फंदा है और एक सीधा का फंदा है, तो इस दोनों फंदा को मिला करके हम यहाँ पर एक फंदा कर देंगे। देखिए इस तरह से एक फंदा कर देंगे और धागा को इस तरह आगे की ओर ले आएंगे। तो यहाँ पर जो हम बनाएंगे तो एक जाली बन जाएगा। देखिए आगे की तरफ धागा लाएंगे, ये जाली बन जाएगा और यहाँ पर जो एक सीधा है और एक उल्टा है, तो सीधा वाला फंदा को ऐसे हम सीधा कर लेंगे, ऐसे सिलाई पे चढ़ा देंगे और बीच से ऐसे दो फंदा को लेंगे, एक उल्टा का फंदा और एक सीधा का फंदा, और ऐसे जाली बनाते हुए यहाँ एक फंदा बना लेंगे। देखिए दो फंदा का एक फंदा बना लेंगे, बीच में एक जाली बन जाएगा, यहाँ दो फंदा का एक फंदा हो जाएगा। फिर धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर देखिए धागा पीछे, और अब हम यहाँ पर भी इसी तरह करेंगे। यहाँ पर दो फंदा उल्टा सीधा है और एक फंदा उल्टा, तो यहाँ पर देखिए एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, दोनों को मिला करके ऐसे एक फंदा बना देंगे, दो फंदा का एक फंदा। फिर यहाँ धागा को आगे करेंगे तो इससे जाली बन जाएगा और यहाँ पर सीधा फंदा जो है इसको हम सीधा करेंगे और दो फंदा का एक फंदा करेंगे। तो देखिए यहाँ एक जाली बन गया। फिर धागा आगे, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, यहाँ दो फंदा का एक फंदा, फिर धागा आगे और इस फंदा को सीधा करके बीच से ऐसे दो फंदा का एक फंदा। तो इस तरह यहाँ जाली बन गया। अब ये तीन फंदा जो है उल्टा से बना देंगे, तीन फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और पूरी सिलाई हमारा इस तरह से दिखेगा। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को सीधा से ऐसे उतार लेंगे और दो फंदा जो सीधा दिख रहा है इसको हम सीधा से बना देंगे। तो तीन फंदा यहाँ हमारा सीधा हो जाएगा। फिर धागा आगे और इस फंदा को उल्टा से बनाएंगे। देखिए उल्टा के फंदा को उल्टा से बना देंगे और यहाँ पर जो हमारा एक जाली है इस पे हम पहले एक यहाँ से बनाएंगे और फिर इसी को हम इस तरह से एक फंदा और बनाएंगे। इस पे इस पे हम इस तरह से एक फंदा और बना लेंगे, दो फंदा बना देंगे। फिर इस फंदा को उल्टा बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा चार फंदा उल्टा बन गया। फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा आगे और यहाँ पर देखिए एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा इसको उल्टा बना लेंगे और एक फंदा फिर इसको भी उल्टा बना लेंगे। तो इसको हम इस तरह से सीधा कर लेंगे, आगे कर लेंगे और आगे करके इसको इस तरह से पीछे से इसको लेंगे ऐसे बीच से और इस पे एक फंदा बना लेंगे। फिर इस फंदा को भी उल्टा बना देंगे, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा और जाली वाला फंदा पे दो फंदा बनाना है। एक फंदा आगे वाला धागा से और एक फंदा इस तरह से लाके पीछे वाला धागा से। इसको इस तरह से ढीला कर लेंगे थोड़ा सा और यहाँ पीछे वाला पे डाल के इसको एक फंदा बनाएंगे, दो फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा, ये जो तीन फंदा है इसको हम सीधा बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए। अब हम बनाएंगे सीधा की तरफ से। तो देखिए यहाँ पर हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है और अब हम इसको रिपीट करेंगे। अब रिपीट पे हम फिर जैसे शुरू में बनाए थे चार फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा, उसी तरह से हम पूरी सिलाई बनाएंगे, यानी कि चार फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा। तो यहाँ देखिए एक, दो, तीन, एक, चार, चार फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, एक, दो, दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे, चार फंदा उल्टा, फिर चार सिलाई इसी तरह बनाएंगे, इसको भी उल्टा बना लेंगे। फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा आगे। देखिए ये सीधा का फंदा है, इसको हम उल्टा बनाएंगे और यहाँ से हम चार फंदा उल्टा बनाएंगे। ये दो हो गया और एक ये सीधा वाला, इसको भी उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा आगे, चार फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हम रिपीट कर लिए हैं, एक सिलाई रिपीट कर दिए हैं और इसी तरह से हम आगे फिर चार सिलाई बनाएंगे और इसको हम रिपीट करते जाएंगे। जब हम रिपीट करते जाएंगे तो हमारा ये डिज़ाइन बनके तैयार हो जाएगा। तो हम इसको जैसे हम यहाँ पर थोड़ा सा रिपीट किए हैं तो इसी तरह हम थोड़ा सा रिपीट करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम रिपीट कर लिए हैं और हमारा खूबसूरत सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो दोस्तों आपको मेरा ये स्वेटर का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।